आज है अठारा फर्वरी दो हजार बाईस मुरली कासार, मीठे आज्याकारी बच्चे, तुम्हे सदा अतेंद्रिय सुख में रहना है, कभी भी रोना नहीं है, क्योंकि तुम्हे अभी उचे ते उचा बाप मिला है प्रश्न अतेंद्रिय सुख तुम गोप गोपियों का गाया हुआ है, देवताओं का नहीं, क्यों? उत्तर, क्योंकि तुम अभी इश्वर की संतान बने हो, तुम मनुष्य को देवताओं बनाने वाले हो, जब देवताओं बन जाएंगे, तब फिर उतरना शुरू करेंगे, डिग्री कम होती जाएगी, इसलिए उनके सुख का गायन नहीं है, यह तो तुम बच्चों के सु का गायन करते हैं, धारना के लिए मुख्य सार पहला, कदम-कदम बाप की राय पर चलना है, पूरा-पूरा बलिहार जाना है, जहां बिठाए, जो खिलाए, ऐसा आज्याकारी होकर रहना है, दूसरा, अपनी चलन बहुत रॉयल उची रखनी है, हम इश्वर्य उलाद हैं, इसलिए बड़ी रॉयल्टी से चलना है, कभी भी रोना नहीं है वर्दान, साधारन जीवन में, भावना के आधार पर श्रेष्ट भाग्य बनाने वाले पदमापदम भाग्यवान भव बाप दादा को साधारन आत्माएं ही पसंद है, बाप स्वयम भी साधारन तन में आते हैं, आज का करोडपती भी साधारन है, साधारन बच्चों में भावना होती है, और बाप को भावना वाले बच्चे चाहिए, देहभान वाले नहीं ड्रामा अनुसार संगम युपर साधारन बनना भी भाग्य की निशानी है, साधारन बच्चे ही भाग्य विधाता बाप को अपना बना लेते हैं, इसलिए अनुभव करते हैं कि भाग्य पर मेरा अधिकार है, ऐसे अधिकारी ही पदमापदम भाग्यवान बन जाते हैं स्लोगन सेवाओं में दिल बड़ी हो तो असंभवकार्य भी संभव हो जाएगा ओम शान्ती